नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं क्लास नाइन्थ SST सामाजिक विज्ञान की Assessment Worksheet नंबर 11 यानी आकलन कार्यपत्रक संख्या 11 को। ये आपकी 28 दिसंबर 2021 की वर्कशीट रहेगी। ये Assessment Worksheet आपके क्लास टेस्ट, आपके यूटी, आपके पीटी की तरह होती है। सो आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है, आपसे उम्मीद की जाती है आप इनको सेल्फ कीजिए, खुद कीजिए, खुद कर सकते हो, दैट्स ग्रेट, क्योंकि इससे आपको आइडिया लगेगा कि आपने कितना पढ़ा है, कितना समझा है, कितना आपने जाना है। और वैसे भी ये Assessment Worksheet काफ़ी ईजी होती है। लास्ट टू वीक में हम जितनी भी वर्कशीट करते हैं उन्हीं पर बेस्ड आपका ये असेसमेंट होता है। अगर आप खुद नहीं कर सकते तो भी एटलीस्ट ट्राई ज़रूर करना है। उसके बाद जो भी आपके आंसर रहते हैं, जो भी आपका सॉल्यूशन रहता है, उसको आप इस वीडियो के साथ टैली कर सकते हो। लेट्स बिगिन। चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस Assessment Worksheet की। आज की जो हमारी Assessment Worksheet है इसमें टू पार्ट रहेंगे। पहला जो पार्ट है वो ऑब्जेक्टिव रहेगा, उसमें हमें एक सोर्स दिया गया है, एक गद्यांश कह लीजिए, एक अंश कह लीजिए चैप्टर का दिया है, उस पर बेस्ड रहेंगे हमारे फोर एमसीक्यूज क्वेश्चंस। सेकंड जो पार्ट रहेगा वो सब्जेक्टिव रहेगा। आपका जो एग्जाम आना है सेकंड टर्म का वो भी इसी तरीके से आना है, उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी होंगे और उसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी होंगे। तो चलिए सबसे पहले इस अंश को, इस गद्यांश को, इस स्रोत को पढ़ते हैं और उसके बाद हम प्रश्नों को हल करेंगे। तो यहाँ पर दिया गया कि जब बोल्शेविकों ने जमीन के पुनर्वितरण का आदेश दिया तो रूसी सेना टूटने लग गई थी। यानी कि रूसी क्रांति के बाद की बात की जा रही है कि रूसी क्रांति के बाद जो बोल्शेविक है उन्होंने अपने कुछ वादे पूरे किए थे तुरंत में, जैसे बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया, उद्योगों का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था। और एक बड़ा जो कदम ये भी था कि जो जमीन थी वो जोतने वालों को, यानी कि जमीन किसानों को दे दी गई थी जो वास्तव में खेती करते थे, कृषि करते थे। ओके, जब बोल्शेविकों ने जमीन के पुनर्वितरण का आदेश दिया कि दोबारा से इसका बंटवारा होना चाहिए तो रूसी सेना टूटने लग गई थी। क्यों? क्योंकि ज्यादातर सिपाही किसान थे और वे भूमि पुनर्वितरण के लिए घर लौटना चाहते थे, क्योंकि वो किसान परिवार से थे। जब उन्हें लगा कि भूमि का पुनर्वितरण हो रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन उनके कब्जे में आनी चाहिए या फिर उसकी देखभाल करने के लिए उन्हें लगता था कि उन्हें घर लौटना चाहिए, तो सेना छोड़ करके वापस जाने लग गई। यानी ये जो कदम था सकारात्मक कदम था, लेकिन उसके कुछ नकारात्मक परिणाम आने लग गए। गैर बोल्शेविकों, समाजवादियों, उदारवादियों और राजशाही के समर्थकों ने बोल्शेविकों के इस विद्रोह की निंदा की। यानी कि अब भी कुछ लोगों को डाइजेस्ट नहीं हो रहा था ये रेवोल्यूशन या बोल्शेविकों का सत्ता में आना। तो जो समाजवादी थे, गैर बोल्शेविक समाजवादी मतलब जो मेनशेविक थे, जो उदारवादी थे, जो राजशाही के समर्थक थे, वो इस विद्रोह के, इस क्रांति के खिलाफ थे। उनके नेता दक्षिणी रूस में इकट्ठा होकर के बोल्शेविकों, जिनको रेड्स कहा जाता था, से लड़ने के लिए टुकड़ियां संगठित करने लगे। क्योंकि बोल्शेविकों का अभी तक जो कब्जा था वो कहाँ हुआ था? पेत्रोग्राद और जो मॉस्को का इलाका था, उत्तरी रूस का जो इलाका था, वहीं पर कब्जा हुआ था। तो अब जो बाकी विरोधी थे बोल्शेविकों के, रेड्स के जो विरोधी थे, वो दक्षिण की तरफ चले गए और वहां पर सेना को इकट्ठा करने लगे। 1918 और 1919 में रूसी साम्राज्य के ज्यादातर हिस्सों पर सामाजिक क्रांतिकारियों, ग्रीन्स और जार समर्थकों व्हाइट्स का ही नियंत्रण रहा था। यानी कि क्रांति के बाद भी जो रूस का ज़्यादातर हिस्सा था उस पर ग्रीन्स और जार समर्थक वाइट्स का ही कब्जा था। उन्हें फ्रांसीसी, अमेरिकी, ब्रिटिश, जापानी टुकड़ियों का भी समर्थन मिला था। ये सभी शक्तियां रूस में साम्राज्यवाद, समाजवाद को फलते फूलते नहीं देखना चाहती थी, क्योंकि उन्हें लगता था कि अगर समाजवाद का यहाँ पर विकास होता है, यहाँ पर अगर ये ग्रो करता है, समाजवाद की विचारधारा फलती फूलती है, तो उन देशों के लिए समस्या खड़ी हो सकती है। क्योंकि ये बाकी जो देश थे जिन्होंने समर्थन किया था, जो रेड्स के विरोधी थे उनका, क्योंकि वो पूंजीवादी देश थे और समाजवाद पूंजीवाद का विरोधी था। ओके, तो इसलिए उन्होंने समर्थन किया ताकि समाजवाद का विकास ना हो। इन टुकड़ियों और बोल्शेविकों के बीच में चले गृह युद्ध के दौरान लूटमार, डकैती, भुखमरी जैसी समस्याएं आम हो गई थी, बड़े पैमाने पर फैल गई थी। यानी हालात बद से बदतर हो गए थे। जो उम्मीद थी कि क्रांति के बाद कुछ बदलेगा, लेकिन बदलने की बजाय जो सिचुएशन थी और ज़्यादा खराब हो गई थी। वाइट्स में जो इन निजी संपत्ति के हिमायती थे, वाइट्स कौन से थे? जो जार के समर्थक थे। ओके, जो निजी संपत्ति के हिमायती थे उन्होंने जमीन पर कब्जा करने वाले किसानों के खिलाफ काफी सख्त रवैया भी अपनाया था। इससे क्या हुआ, बोल्शेविकों को इनडायरेक्टली फायदा हो गया। उनकी इन हरकतों के कारण गैर बोल्शेविकों के प्रति जो जन समर्थन था वो और तेजी से घटने लगा, क्योंकि बोल्शेविक थे ऑलरेडी श्रमिक उनके साथ थे, मजदूर उनके साथ थे, क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसे कदम उठाए थे। ओके, उद्योगों का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था और उनको कई प्रकार की सुविधाएं दी गई थी। अब किसान ने, किसान कितने थे? 85%, पिचासी प्रतिशत किसानों का भी जब समर्थन मिलने लग गया तो कहीं ना कहीं वाइट्स और ग्रीन्स की नींवें हिल गई, यानी कि एक तरीके से जो बोल्शेविक थे उनका समर्थन बढ़ता जा रहा था। जनवरी 1920 तक भूतपूर्व रूसी साम्राज्य के ज्यादातर हिस्सों पर बोल्शेविकों का नियंत्रण कायम हो चुका था और उन्हें गैर रूसी राष्ट्रियों, जो गैर रूसी राष्ट्रवादी थे या मुस्लिम जदीदियों, जदीदी जो थे, कौन थे जो इस्लाम का आधुनिकीकरण करना चाहते थे, तो उनके समर्थन से ये सारी कामयाबी मिली थी। जहां रूसी उपनिवेशवादी ही बोल्शेविक विचारधारा के अनुयायी बन गए थे, वहां यह मदद काम नहीं आ सकी थी। हालांकि जहां पर रूसी उपनिवेशवादी थे वो बोल्शेविक विचारधारा के अनुयायी बन गए थे, तो वहां पर ये जो विचारधारा थी उतनी हेल्पफुल नहीं रही थी। मध्य एशिया में स्थित खीवा में बोल्शेविक उपनिवेशकों ने समाजवाद की रक्षा के नाम पर स्थानीय राष्ट्रवादियों का बड़े पैमाने पर कत्लेआम भी किया था। यानी कि जहां पर ऑलरेडी वो बोल्शेविक के समर्थक हो गए थे, तो कई जगह पर ऐसा भी हुआ था कि जो राष्ट्रवादी थे या अन्य जो लोग थे उन्हीं का आपस में एक तरीके से गृह युद्ध छिड़ गया था। और इसी तरीके से स्थानीय जो राष्ट्रवादी थे, जो खीवा इलाका था मध्य एशिया में, उनका बड़े पैमाने पर कत्लेआम भी किया गया था। ऐसे हालात में बहुत सारे लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा था कि बोल्शेविक सरकार क्या चाहती है, हो क्या रहा है। तो सब कुछ होच-पोच था, कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या हो रहा है, क्या होगा, लेकिन क्रांति हो चुकी थी, बदलाव जरूर आए थे। तो अब इसी पर बेस्ड रहेंगे हमारे नेक्स्ट फोर क्वेश्चंस, चलिए उनको देखते हैं।
पहला जो हमारा प्रश्न दिया गया, बोल्शेविकों को कहा जाता था, क्या कहा जाता था ये हमें बताना है। तो इसमें चार विकल्प दिए गए, पहला व्हाइट्स, दूसरा ब्लूज, तीसरा ग्रीन्स, चौथा है रेड्स। तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर है वो डी रहेगा, बोल्शेविकों को रेड्स कहा जाता था। ओके, दूसरा हमारा प्रश्न दिया गया, निम्नलिखित में से ग्रीन्स किसे कहा जाता था ये हमें बताना है। पहला बोल्शेविकों को, दूसरा सामाजिक क्रांतिकारियों को, तीसरा विकल्प दिया गया जार समर्थकों को, चौथा विकल्प दिया गया मेनशेविकों को। तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर है वो बी रहेगा। क्लियर, सामाजिक क्रांतिकारियों को ग्रीन्स कहा जाता था। इनमें से किसने बोल्शेविकों का समर्थन किया ये हमें बताना है। तो इसमें पहला जदीदियों ने, दूसरा जार समर्थकों ने, तीसरा सामाजिक क्रांतिकारियों ने, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका ये रहेगा, जदीदियों ने, जो इस्लाम धर्म का आधुनिकीकरण करना चाहते थे तो उन्होंने बोल्शेविकों का समर्थन किया था। चौथा जो प्रश्न दिया गया कि निम्नलिखित में से कौन सा देश बोल्शेविकों के खिलाफ था? पहला फ्रांस, दूसरा विकल्प दिया गया हमारा ब्रिटेन, तीसरा अमेरिका, चौथा उपरोक्त सभी। करेक्ट जो आपका आंसर है वो डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। ओके, एक बार फिर से देखिए, करेक्ट आंसर फर्स्ट का डी रहेगा, रेड्स कहा जाता था बोल्शेविकों को। दूसरा है सामाजिक क्रांतिकारियों को ग्रीन्स कहा जाता था। तीसरा जो यहाँ पे आपका है कि बोल्शेविकों का समर्थन किसने किया, तो इसमें एक करेक्ट आंसर रहेगा जदीदियों ने। चौथा प्रश्न है इनमें से कौन सा देश बोल्शेविकों के खिलाफ था, तो फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका सभी खिलाफ थे, तो उपरोक्त सभी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद सेकंड पार्ट में हम आ, हमें जो मिले हैं वो है सब्जेक्टिव क्वेश्चंस, जिनको हमें सॉल्व करना है। चलिए इनको भी देखते हैं। ये प्रश्न भी हमने पहले की जो वर्कशीट है उसमें ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं। तो यहाँ पे पहला हमारा प्रश्न दिया गया, रूढ़िवादियों और रेडिकलों के बीच में हमें अंतर बताना है। ओके, क्योंकि ये टू मार्कर क्वेश्चन है तो हमें लेंथ ही नहीं करना है बिल्कुल भी। रूढ़िवादी कौन थे? जो लकीर के फकीर थे। ये लोग परंपरा, राजतंत्र और चर्च के पक्षधर थे, यानी कि जो पुरानी चीजें थी, पुरानी परंपराएं थी, उन्हीं के साथ जाना चाहते थे, ये बदलाव नहीं चाहते थे। ओके, यानी लकीर के फकीर थे ये। दूसरे थे रेडिकल। रेडिकल मतलब गर्म जोश वाले, कि ये समाज में तेजी से बदलाव लाना चाहते थे और इसलिए क्रांति के भी पक्षधर थे कि अगर क्रांति की जरूरत पड़ती है तो क्रांति करेंगे हम। ये लोकतंत्र के समर्थक और राजतंत्र के विरोधी थे। ये चाहते थे कि लोकतांत्रिक सरकार होनी चाहिए, चुनी हुई सरकार होनी चाहिए और राजतंत्र के ये खिलाफ थे। ओके, तो ये इतना अंतर बता दो कि काफी रहेगा। उसके बाद छठा प्रश्न है, चलिए इसको देखते हैं। छठे प्रश्न को, खूनी रविवार की घटना का वर्णन कीजिए। ये इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से एक है। खूनी रविवार की घटना हमें बताने क्या थी कि 22 जनवरी 1905 को रूस की जार की सेना ने, जो रूस के जार हैं उनकी सेना ने मजदूरों और उनके बीवी बच्चों की एक शांतिपूर्ण प्रदर्शन पर गोलियां बरसाई थी। इस घटना में सैकड़ों लोग थे वो मारे गए थे। चूंकि इस दिन रविवार था इसलिए यह घटना खूनी रविवार के नाम से जानी जाती है। ओके, और यही 1905 की क्रांति की शुरुआत भी होती है कि इस दिन के बाद, इस घटना के बाद 1905 की क्रांति होती है रूस में। उसके बाद सातवां हमारा प्रश्न दिया गया, सातवें प्रश्न को देखिए, रूस के ऊपर प्रथम विश्व युद्ध का क्या प्रभाव पड़ा। ये भी थ्री मार्कर क्वेश्चन है, हम इसको लेंथ ही नहीं करेंगे। रूस के ऊपर प्रथम विश्व युद्ध के प्रभाव को हमें बताना है। पहला प्रभाव पड़ा, रूस में अनाज की कमी हो गई थी क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध में सेना को अनाज की सप्लाई की जाने लग गई। दूसरा यह था कि उत्पादन भी कम हो गया था क्योंकि ज़्यादातर जो किसान थे उनको ज़बरदस्ती सेना में भर्ती कर लिया गया था। तीसरा, युद्ध के कारण भी फसलें नष्ट हो गई थी, ओके, तो अनाज की कमी हो गई। दूसरा, मजदूरों की कमी होने से औद्योगिक उत्पादन भी ठप हो गया था, ओके। तीसरा, महंगाई और निर्धनता में बढ़ोतरी हुई क्योंकि व्यापार था वो ठप हो गया था, अनाज के उत्पादन में कमी हो गई थी, तो इससे महंगाई में बढ़ोतरी और महंगाई बढ़ने से निर्धनता में भी बढ़ोतरी होती है। आठवां प्रश्न देखिए, आठवां हमारा प्रश्न दिया गया, यूरोप में समाजवादी विचारों के प्रचार प्रसार में औद्योगिकीकरण की भूमिका का हमें विश्लेषण करना कि कैसे जो औद्योगिकरण था, इंडस्ट्रियलाइजेशन था, उसने कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। औद्योगिकरण, इंडस्ट्रियलाइजेशन से रूस में एक नए वर्ग, श्रमिक वर्ग का उदय हुआ। अब श्रमिक वर्ग जो था उसके हालात दयनीय थे। क्यों? क्योंकि काम करने के घंटे बहुत ज़्यादा थे, बारह तेरह चौदह घंटे थे, वेतन काफ़ी कम था, कोई सुविधाएं नहीं दी जाती थी और श्रमिकों के हालात दयनीय थे, इसलिए उनका झुकाव समाजवादी विचारों की ओर हुआ। क्योंकि समाजवादी विचार किस चीज़ का वादा करते थे? समानता का वादा करते थे, आर्थिक समानता का वादा करते थे। आगे चल के यही श्रमिक वर्ग ही रूसी क्रांति और समाजवाद के सूत्रधार बनते, यानी कि जो यूं कह लीजिए कि समाजवाद जो था उसकी जो नींव थी वो नींव यही श्रमिक बनते आगे चल के, यानी कि औद्योगिकरण अगर ना होता तो शायद रूसी क्रांति भी ना होती। उसके बाद नौवां प्रश्न देखिए, नौवां प्रश्न दिया गया हमें, समाजवाद की महत्वपूर्ण विशेषताएं हमें बतानी है। चार महत्वपूर्ण विशेषताएं हम यहाँ पर लिखेंगे। पहली है कि यहाँ पर समाजवाद में व्यक्ति की अपेक्षा समाज को अधिक महत्व दिया जाता है, कि व्यक्ति के ये पक्षधर नहीं है बल्कि समाज के विकास के पक्षधर है ये। दूसरा, इसमें पूंजीवाद का विरोध किया जाता है क्योंकि समाजवाद की विचारधारा के अनुसार ये लगता है कि सारी समस्याओं की जड़ पूंजीवाद ही है। तीसरा, ये निजी संपत्ति के विरोध में थे कि निजी संपत्ति नहीं होनी चाहिए बल्कि सरकार के अधीन होने चाहिए जितने भी उत्पादन के साधन हैं। और चौथा, ये लोकतंत्र में लोकतंत्र में विश्वास रखते हैं, यानी कि चुनी हुई सरकार में ये विश्वास रखते हैं। उसके बाद दसवां हमारा प्रश्न रहेगा, चलिए उसको देखते हैं। दसवां प्रश्न दिया गया, टेंथ है हमारा, रूस में नाइनटीन सेवनटीन, उन्नीस सौ सत्रह की क्रांति के बाद क्या बदलाव हुई ये हमें बताना है। तो पहला बदलाव हुआ, बोल्शेविक पार्टी का नाम बदलकर रूसी कम्युनिस्ट पार्टी कर दिया गया, ओके। दूसरा, रूस एक दलीय देश बन गया। तीसरा, ट्रेड यूनियनों को पार्टी के नियंत्रण में रखा गया। चौथा बदलाव हुआ, अधिकतर जो उद्योग और बैंक थे उनका राष्ट्रीयकरण कर दिया गया, सरकार ने अपने अंडर में ले लिया। और पांचवा, भूमि को सामाजिक संपत्ति घोषित कर उसका बंटवारा कर दिया गया, दोबारा से उनका पुनर्वितरण कर दिया गया। तो ये बड़े बदलाव थे जो रूस की 1917 की क्रांति के तुरंत बाद होते हैं।
तो ये थी हमारी आज की Assessment Worksheet. आई होप सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.